आशा करता हूँ फ्रेंड्स कि आप लोग इस कोविड के महामारी में भी अपने आप को सुरक्षित रखे होंगे और अपने परिवार को भी सुरक्षित रखे होंगे। आज की इस वीडियो में फ्रेंड्स हम बनाएंगे एक बढ़िया सा water pump, DC water pump, जो कि मैक्सिमम सात वोल्ट पे चलेगा, मिनिमम चार वोल्ट पे चलेगा, मतलब कि लिथियम बैटरी पे चलेगा। तो उसके लिए हमने कुछ जुगाड़ कर रखा है। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सुनील और आप सबका स्वागत है मेरे इस चैनल में। देखिए यहाँ पर एक चॉकलेट के पैकेट को हमने पाइप के रूप में यूज किया है, उसको दो जगह मैंने कट कर रखा है। आयोडेक्स का एक डब्बा लिया है जिसको water pump का बेस में बनाऊंगा। यहाँ पर एक होल करना पड़ेगा, तो आयरन की सहायता से इसमें होल कर देते हैं, जिससे कि मोटर का सापट हमारा इस साइड आ जाएगा। यहाँ पर इस फ्रेंड्स ये ढक्कन नहीं बैठा है, इसलिए हम इस मोटर को यूज नहीं करेंगे, छोटा वाला मोटर यूज करेंगे। छोटा वाला मोटर इसमें फिट बैठ रहा है। प्रोपेलर बनाने के लिए, प्रोपेलर नहीं सर, इम्पेलर होगा। उसके लिए हमने पहले से मार्किंग कर रखा है प्लस में, और थोड़े थोड़े तिरछी करके चार पंखुड़ियों को मैं यहाँ चिपका दूंगा। तो चलिए इसको चिपका लेते हैं। यहाँ पर मैं सुपर ग्लू से चिपका रहा हूँ चारों पंखुड़ियों को। यहाँ पर एक पेन के जो लिखो फेंको पेन आता है यूज एंड थ्रो, उसका छोटा सा टुकड़ा हमने चिपका काट लिया और यहाँ पर चिपका दे रहे हैं ताकि मोटर का जो सापट है वहाँ पर चिपक जाएगा। देखिए हमारा इम्पेलर बनकर तैयार हो चुका है। इसको हमने थोड़ा थोड़ा रब कर दिया है दोनों साइड से ताकि पानी का फिसलन बढ़िया से हो। अब इसमें हॉट ग्लू गिरा देंगे अंदर की तरफ ताकि ये एयर टाइट हो जाए, वाटर टाइट हो जाए। एयर टाइट और वाटर टाइट मैं इसलिए बता रहा हूँ कि अंदर हवा ना जाएगी ना आएगी तो पानी भी अंदर नहीं घुसेगा। हमारा मोटर अंदर फिक्स हो चुका है इसमें, इसको अंदर से प्रेस कर देना है पूरा। यहाँ पर एक छोटा सा रबर का टुकड़ा मैं लगा देता हूँ ताकि पानी बैक साइड में ना जाए। पंखुड़ी अब लग जाएगी यहाँ पर। वही पंखुड़ी को निकाल लेते हैं क्योंकि यहाँ पर हमें एक होल बनाना है। इसमें एक पाइप का छोटा टुकड़ा हमने ले रखा है जिसमें होल बनाएंगे जहाँ पर आउटलेट का पाइप लगेगा।
आउटलेट के पाइप को हमको चिपकाना है तिरछा करके, तो इसके लिए हम इस ग्राइंडर की सहायता ले रहे हैं। ग्राइंडर हमने खुद ही बनाया है। अगर इसका वीडियो आप देखना चाहते हैं, डीसी ग्राइंडर है, बारह वोल्ट से चलता है, तो इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पर थोड़ा सा गोलाकार देना है इसको, तो पाइप पे रख के और सैंड पेपर लगा करके आप थोड़ा सा घस लेंगे तो ये बिल्कुल गोल बन जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो शेप चाहिए वो शेप बन चुका है। अब यहाँ पर एक होल हमें बनाना है लंबा, तो पहले मैं एक होल बना देते हैं, उसके बाद इसको चाकू से काट लेंगे। देखिए काटने के बाद ये होल बन कर तैयार हो चुका है। अब यहाँ पर हमें इस तरह से इसको चिपका देना है, तो इसको भी हम सुपर ग्लू से चिपका देते हैं। चिपकाने के बाद कुछ ऐसा बन गया है। अब यहाँ पर एक टुकड़ा हमने काट रखा है जो कि इनलेट के लिए है। यहाँ पर इनलेट का पाइप लगा जहाँ से पानी हमारा एंटर होगा, तो उसका मिड पॉइंट निकालने के लिए हमने एक तरीका निकाला है। एक किसी स्थान पर पेंसिल को पकड़ करके और बराबर तरीके से उस पर स्क्रैच कर देना है, तो देखिए हमारा मिड पॉइंट यहाँ पर निकल जाएगा। यहाँ पर एक होल कर लेते हैं और इस होल में हम उस पाइप को लगा देंगे। इसको भी चाकू से काट करके और जितना चाहिए उतना होल कर लेंगे। लगभग होल हो चुका है। अब यहाँ पर इसको लगा करके चिपका देते हैं। ये हमारा इनलेट का पाइप है। दूसरी तरफ जो हिस्सा बचा है उसको काट लेंगे। काटते समय थोड़ा सा ध्यान रखना है फ्रेंड्स कि हाथ में ना लगे, जोड़ना हो आप। अब मोटर में प्लस और माइनस ये दोनों वायरों को हम कनेक्ट कर देंगे। एक होल बना लेंगे जहाँ से कि हमारा वायर बाहर आएगा। तार को बाहर निकाल लेते हैं। अब इसमें थोड़ा सा हॉट ग्लू गिरा देंगे, साइड में भी गिरा देंगे ताकि जाकर के अंदर से पूरा पैक हो जाए। तुरंत ही इसको कस देना है। अब देखिए इसको हमने कस दिया है, पूरा तरह से पैक हो चुका है।
अब यहाँ पर फ्रेंड्स हम इस वाले हिस्से को लगाएंगे। तो लगाने के लिए साइड में जो थोड़ा सा आयोडेक्स के डब्बे में जगह बच रहा है उसको काट कर निकाल देंगे, जैसे मैंने काट दिया है। अब इम्पेलर को लगा देंगे। उसके बाद आउटलेट और इनलेट वाला जो हिस्सा है दोनों को लगा करके और चिपका देंगे। तो फ्रेंड्स हमारा जो पंप है ये बनकर तैयार हो चुका है। और जितने भी सामग्री को हमने यूज किया है, घर पर फेंकी हुई चीज़ें थी, पीवीसी पाइप, वायरिंग वाली जो पाइप लगती है उसी पाइप को हमने यूज किया है। तो चलिए अब बाहर इसको टेस्ट करके देखते हैं। चलिए टेस्टिंग पे।
तो फ्रेंड्स मैं आ गया हूँ यहाँ पर, मैंने एक टब में पानी ले लिया है। अब इसको चेक करेंगे और देखेंगे कि इसमें कितना प्रेशर है। यहाँ पर मैं दिखा दूँ कि दो सेल मैंने यहाँ पर जोड़ रखे हैं सीरीज में, ताकि यहाँ पर सेवन पॉइंट कुछ वोल्ट हमको मिले। लेकिन मैं पहले एक सेल पे चेक करके दिखाऊंगा। ये देखिए फ्रेंड्स, इसका प्रेशर पहले देखिए आप, ये सिर्फ एक सेल पे चल रहा है अभी। अब मैं इसको दो सेल पे चला कर आपको दिखाता हूँ। ओ, ओ तेरी, ये देखिए फ्रेंड्स कितना शानदार इसका पानी का प्रेशर है। आप इसको पानी के अंदर भी चला सकते हैं डाल करके। देखिए इसमें मैं पाइप लगाता हूँ एक। मैं थोड़ा सा इसमें प्रेशर दूंगा। यकीन मानिए फ्रेंड्स, शायद कैमरे में कम दिख रहा हो, लेकिन इसका प्रेशर समथिंग दस फीट के करीब में है ऐसे दबाने पे।
तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि अगला वीडियो सबसे पहले आपको मिले। फिर मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।